रिसेंटली जो हमारे Finance Minister हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी कुछ दिनों पहले कि मुल्क का जो टोटल Foreign Exchange Reserve है वो 10 बिलियन डॉलर तो पड़ा है। तो जैसे ही ये स्टेटमेंट आई उसके बाद इतने आर्टिकल्स पब्लिश हुए और एक शोर हो गया आवाम में कि उन्होंने कहा कि जो लोगों का रिजर्व भी पड़ा है शायद गवर्नमेंट वो भी खाने वाली है। ये एक परसेप्शन बनी। तो पहले तो एक चीज़ ये समझ लें, किसी भी मुल्क के जो टोटल Foreign Exchange Reserve होते हैं उसमें दो उसकी क्लासेस होती हैं। एक वो जो स्टेट बैंक के सेंट्रल बैंक के पास होते हैं, जो नॉर्मली इंपोर्ट बिल्स वगैरह पे करने में, करंट अकाउंट डेफिसिट में यूज हो रहे होते हैं, और दूसरा कमर्शियल बैंक वाला रिजर्व जो लोगों का पैसा पड़ा होता है, जो लोगों के Foreign Exchange अकाउंट में लोग रखते हैं। बाय डेफिनेशन इसहाक डार साहब ने बिल्कुल सही बात की थी। अगर आप इकोनॉमिक्स की कोई भी बुक उठा के देख लें तो उसमें डेफिनेशन यही है कि टोटल Foreign Exchange Reserve में एसबीपी स्टेट बैंक वाले रिजर्व और ये भी काउंट होते हैं जो कमर्शियल बैंक के, बाय डेफिनेशन सही है। लेकिन शायद ये टाइम गलत था या जो बोलने वाला बंदा था वो बहुत बड़ा आदमी था, और कहते हैं जो बड़े आदमी, बड़ी पोस्ट वाले आदमी की छोटी बात भी बहुत असर करती है। इसको आप यूं समझें, एक मैं सिंपल सी एग्जांपल से समझाता हूं। आज मैं किसी बंदे को तबलीग कर रहा हूं और उसको मैं बोल रहा हूं यार तुम इतनी, वो बंदा बहुत एयर ट्रैवलिंग करता है फॉर एग्जाम्पल, तो मैं उसको यहाँ जमीन पे बैठ के बोल रहा हूँ कि यार तुम इतनी एयर ट्रैवलिंग करते हो, अचानक से खुदा ना खास्ता तुम्हारा प्लेन क्रैश हो जाए तो क्या होगा, यानी मैं उसको समझाने के लिए बोल रहा हूँ, तो उस पर शायद इस बात का असर होगा, नसीहत एज अ नसीहत मैं बोल सकता हूँ। लेकिन अगर यही बात अगर वो जहाज में बैठा हो और उस वक्त जहाज अचानक से हिल रहा हो और जहाज का पायलट निकल के ये बोले कि भाई जहाज कभी भी क्रैश हो सकता है, तो अब लोग कितना डर जाएंगे, क्योंकि एक तो टाइम ऐसा है और सेकंड बोलने वाला बंदा पायलट खुद है। तो अभी इस वक्त मुल्क के हालात ऐसे हैं कि एकदम वैसे ही खौफ हरास की हालत है, तो ये बात बहुत असर रखती है। एक और चीज, आजकल ये लोगों का रूटीन सवाल है डिफॉल्ट से रिलेटेड, और ये जो बच्चे लोग पूछते हैं कि भाई जो हमारे जो क्या कहते हैं जिसमें हम लॉकर्स, यस लॉकर्स जो हमने रखे हुए, क्या गवर्नमेंट वो लॉकर सीज कर सकती है? बाय डेफिनेशन तो कर सकती है, आप फॉर्म साइन करते हो उसमें तो डेफिनेशन में तो कर सकती है, लेकिन अभी ऐसी कोई, ऐसा कोई गवर्नमेंट का इरादा थोड़ी है। बाय डेफिनेशन तो हर मुल्क की कोई भी मुल्क की गवर्नमेंट कर सकती है। लेकिन बहरहाल फिर इसहाक डार साहब ने आज एक ट्वीट किया और उन्होंने इस बात को क्लियर समझा दिया कि जो बात मैंने की वो बाय बुक बिल्कुल सही है, और हाँ वो जो कमर्शियल बैंक के Reserves हैं वो लोगों का ही पैसा है और अभी हमारा कोई इरादा नहीं है इसको फ्रीज करने की। अच्छा, जो मैं पैनिक की बात कर रहा था, इस पे एक और सवाल लोग पूछते हैं, भाई देखें हम लोग जो कमर्शियल बैंक्स में अपना पैसा रखवाते हैं लेटेस्ट से करंट अकाउंट में, तो हम तो यही सोचते हैं और ये सही सोचते हैं हम कि हम जब चाहेंगे एक, एक मिनट में डिमांड करेंगे, आज बैंक हमें कैश दे देगी। लेकिन जरा सोचें अगर सारे लोग एक वक्त में जितना पैसा बैंक में रखा है वो अभी अभी पहुंच जाए कैश लेने, तो बैंक नहीं दे सकेगी, क्योंकि बैंक तो सर्कुलेशन का काम कर रही होती है ना, सर्कुलेशन पे कमा रही होती है, एक सर्टेन अमाउंट ऑफ लिक्विडिटी रख रही होती है। तो अब अगर आज एक बंदे ने कुछ ज्यादा बड़ा अमाउंट क्लेम कर लिया तो जरूरी नहीं है बैंक सेम डे में दे सके, और फिर ये न्यूज मार्केट में आ गई कि बैंक पैसे नहीं दे पा रही, तो एक पैनिक क्रिएट हो जाएगा। हाँ, बैंक लोन लेके, अगर बैंक के पास खुद नहीं है तो किसी और बैंक से लोन ले सकती है, या हम ये पढ़ाते हैं कि अगर किसी और बैंक से लोन भी नहीं मिल रहा तो फिर lender of last resort state bank है। तो देखें पैनिक क्रिएट बहुत तरीके से किया जा सकता है। अब मैं बात करूंगा कि Foreign Exchange अकाउंट, मैंने बीच में एक वर्ड यूज किया ना कि कमर्शियल बैंक में जो पैसा पड़ा होता है डॉलर्स की फॉर्म में जो Reserves है, वो लोग फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट ओपन कराते हैं। सवाल ये है कि लोग फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट क्यों ओपन कराते हैं? एक रीजन तो ये है कि भाई अगर मैं अपने एक्सचेंज रेट रिस्क से बचने के लिए मैं डॉलर्स कैरी कर रहा हूँ, तो डॉलर्स अगर मैं हाथ में कैश लेके या घर में कैश लेके रखूंगा तो खतरा है, तो लोग dollar account foreign exchange account में वो पैसे रख देते हैं। एक रीजन। नंबर टू, उस अकाउंट में जब आप पैसे रखाते हो फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट में, तो उस पर आपको एक रिटर्न की परसेंटेज भी मिलती है, लाइक डेढ़ परसेंट, एक परसेंट, दो परसेंट, जो भी आपको रिटर्न मिल रहा हो, यानी आपको एक इंटरेस्ट या प्रॉफिट मिल रहा होता है। तीसरी रीजन, अगर आप कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस में करते हो और आपको फॉरेन पेमेंट्स करनी होती है तो उस डॉलर अकाउंट से आप इजीली कर सकते हो। चौथा एक और बड़ा बेनिफिट है, गौर से सुनिएगा, वो ये है कि अगर हमें बाहर से कोई रेमिटेंस मंगानी है, जैसे आज अगर मुझे 200 डॉलर की कोई रेमिटेंस मेरा स्टूडेंट भेजता है और मेरा यहाँ कराची में पीकेआर वाला अकाउंट है, तो वो पैसे जैसे ही गिरेंगे ना तो इंटर बैंक वाला वही 225 या 227 वाले रेट पे कन्वर्ट होके मेरे अकाउंट में आएंगे। लेकिन आज अगर मेरा डॉलर अकाउंट है ना यहाँ, और मैं किसी बच्चे को बोलता हूँ 200 डॉलर भेजो, तो डायरेक्ट डॉलर मेरे अकाउंट में गिरेंगे और उस डॉलर को निकाल के मैं कैश करके उसको ओपन मार्केट में बेच के एक अच्छा रेट ले सकता हूँ। तो ये सारे बेनिफिट्स हैं, इस वजह से लोग फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट ओपन करते हैं। अब मैं जरा फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट की हिस्ट्री सुनाता हूँ pakistan की, कि pakistan में अगर आप लोगों को याद हो 1998 में, आपको याद होगा इंडिया ने पहले एटॉमिक एक्सप्लोजन्स किए थे, एक्सपेरिमेंट्स किए थे, तो उसके नतीजे में pakistan ने भी मई में, मई 1998 में एटॉमिक एक्सप्लोजन किए थे चागी के एरिया में, अगर आप लोगों को याद हो। जैसे ही हमने ये किए थे तो फिर अमेरिका ने हम पर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी थी, बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस और हम हमारे ऊपर अप्लाई हो गई थी। तो जैसे ही वो रिस्ट्रिक्शंस अप्लाई हुई तो सारे फॉरेनर्स ने पैसा निकालना, फॉरेन इन्वेस्टमेंट यहाँ से जाना शुरू हो गई, तो एक पैनिक की हालत क्रिएट हो गई थी। और उस टाइम नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी और उस टाइम हमारे जो स्टेट बैंक वाले रिजर्व थे गालिबन वो तीन सौ अस्सी मिलियन डॉलर के रह गए थे, बहुत कम रह गए थे। तो फौरन से नवाज शरीफ की गवर्नमेंट ने फैसला किया कि लोगों के जितने भी फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट्स हैं ना वो सब सीज कर देते हैं। और उस टाइम वो 11.2 बिलियन डॉलर्स के कुछ थे, तो वो उसी वक्त सीज कर दिए गए और वो फिर लगातार पांच सालों तक सीज रहे, राइट। तो देखें इस तरह वहां उस दौर से लोगों का कॉन्फिडेंस हमारे मुल्क में फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट पर थोड़ा सा गिर गया। अब मैं आपके सामने स्क्रीन पे एक चार्ट पेश कर रहा हूं, आप देखें कि किस तरह 1990s के टाइम पे पहले बहुत हाई होता था ये, और फिर जैसे ये रिस्ट्रिक्शंस अप्लाई हुई तो ये गिरना शुरू हुआ क्योंकि लोगों का ट्रस्ट ब्रीच होना शुरू हो गया। अब एक और बात जो आजकल भी हो रहा है, उस दौर में भी जब फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट सीज हुए ना लोगों के, तो लोगों को बोला गया कि ठीक है अगर आपको आपका पैसा चाहिए ना तो हम आपको पीकेआर वापस कर देते हैं, और वो पीकेआर इंटर बैंक के रेट पे वापस करने की बात हो रही थी उस दौर में भी। और उस दौर में भी इंटर बैंक का रेट था 46, जबकि ओपन मार्केट चल रहा था 54। तो परसेंटेज चेंज अगर आप डिफरेंस निकालें तो आज के दौर में भी ऐसा ही है। जैसे आज के दौर में इंटर बैंक दो या 228 है और ओपन मार्केट समझ लो 260, 255 जैसा वो तो अपने हिसाब से चल रहा है, तो परसेंटेज चेंज आज भी वही है। और यकीन करें आज भी इस तरह की आवाज़ें चीज़ें मार्केट में आ रही हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है मुल्क में डॉलर शॉर्ट है। आज भी अगर आप किसी कमर्शियल बैंक से जाके बोलें कि मुझे मेरे फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट से मुझे अभी डॉलर चाहिए, तो वो एकदम दे ही नहीं सकते। कुछ लोग पंद्रह पंद्रह दिन, महीने महीने का भी टाइम ले रहे हैं और फिर वो आपको यूं भी बोलते हैं कि भाई हम आपको पीकेआर दे देते हैं, लेकिन पीकेआर आपको इंटर बैंक के रेट पे देंगे, ये एक मसला है। अच्छा, अब यहां पर इसका एक हल, कुछ एक्सपर्ट्स ऐसे हैं जो फॉरेन एक्सचेंज, लोगों का कॉन्फिडेंस गिर रहा है ना फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट से, तो उस कॉन्फिडेंस बहाल करने के लिए कुछ एक्सपर्ट्स ने आर्टिकल्स लिखे हैं और उसमें ये लिखा है कि आप फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट को कोई स्पेशल लॉ की प्रोटेक्शन दे दो। मैं इसको एक आसान लफ्जों में एक एग्जांपल से समझाता हूं, मैं खुद ये पढ़ाता भी हूँ स्ट्रेटेजिक लेवल पे IFRS में, कि अगर मेरे पास एक एम्प्लॉय है और मैं उस एम्प्लॉय का एक पेंशन अकाउंट मेंटेन कर रहा हूँ, हर महीने वो एम्प्लॉय भी कुछ कंट्रीब्यूट कर रहा है, मैं भी कुछ कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ, ताकि फ्यूचर में बुढ़ा, जब वो एम्प्लॉय बूढ़ा होना तो उसको एक बहुत बड़ा पेंशन का अमाउंट मिल जाए। लेकिन पास्ट में ऐसा बहुत हुआ कि एम्प्लॉय का जो पेंशन अकाउंट है ना, जब कंपनी तबाह हुई, कंपनी ने रिस्की बिजनेस किए और कंपनी तबाह हुई, तो एम्प्लॉय का वो रिजर्व भी तबाह हो गया, यानी एम्प्लॉय का जो पैसा था। तो उसके बाद दुनिया में इसके ऊपर लॉज बने और लो, लोगों ने क्या करा, आज के दौर में अब क्या होता है, वो एम्प्लॉय का जो अकाउंट होता है ना पेंशन का, वो रिंग फेंस्ड अकाउंट होता है। रिंग फेंस्ड का मतलब उसके, मैं बच्चों को समझाने के लिए बोलता हूं, उसके आसपास खारदार झाड़ियां लोग लोहे की लगा देते हैं, यानी अब उस रिजर्व को कोई टच नहीं कर सकता। इवन अगर कंपनी लिक्विडेट भी हो जाए ना, अगर कंपनी लिक्विडेट भी हो जाए तो क्रेडिटर उस अकाउंट पे हाथ नहीं कर सकते। तो इसी तरह का मशवरा दिया जा रहा है कि भाई फॉरेन pakistan में जो फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट्स है ना, उसको इसी तरह रिंग फेंस करके प्रोटेक्ट किया जाए। अच्छा, एक और इंफॉर्मेशन जो आप लोगों के लिए रेलेवेंट है, 2019 में हमारे ये जो अभी राइट now हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट्स में जो पैसे हैं ना, वो 6 बिलियन या साढ़े छह बिलियन डॉलर के आसपास हैं, जबकि 2019 में अभी करीब की बात है, 3-4 साल पहले ये 7.9 बिलियन डॉलर्स थे, तो वो भी अभी तक 17% गिर गए। तो ये लोगों का कॉन्फिडेंस शेक हो रहा है। तो मैं चाहूंगा आप लोग भी अपना इनपुट दें कि आप लोग की नज़र में क्या होना चाहिए फॉरेन Exchange Reserves का ट्रीटमेंट। वैसे अभी गवर्नमेंट का कोई ऐसा भी, इसहाक डार साहब की जो लेटेस्ट ट्वीट आई है उसमें उन्होंने क्लियर बोला है कि हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं है कि हम foreign exchange reserve account seize करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।